सभी को नमस्ते, राधे राधे, राधा वल्लभ श्री हरिवंश। और आज मेरा ना सपना पूरा हो गया, देख सकते हैं आप, आज स्टैंड बन के आगे हैं। और आप, मैं आपको बता नहीं सकती कि मैं कितनी खुश हूँ। जब ये बन के आए हैं ना, आठ दिन दस दिन हो गए मैंने ऑर्डर करा थे, मतलब मैंने बनवाए हैं लोकल मार्केट में ऑर्डर दे के, वो भैया नाप लेके गए थे आके घर पे, तो उन्हीं से बनवाए हैं। अब ये सेकंड टाइम आए अंकल उतारने, एक बार तो उतार के चले गए थे, दोबारा लेके आए हैं। और टोटल मेरे बने हैं सात स्टैंड। तो आप देख सकते हैं आगे हैं सारे, अंदर लगा दिए हैं हमने। और अब बारी आती है इन्हें ऊपर चढ़ाने की। और ये बहुत ही शुरू में तो हमें लग रहा था कि हम आराम से चढ़ा देंगे, अब को तो ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ा, लेकिन मेरी हालत तो इतनी ख़राब होगी ना इन्हें ऊपर चढ़ाने में, बहुत बुरी, क्योंकि इनमें बहुत वेट है, बहुत मजबूत हैं ये। मतलब अगर मैं और अभय एक साथ भी इन पर खड़े हो जाए ना तो भी लचक नहीं लेंगे, इतने मजबूत बने हैं। और जो अंकल लेके आए थे ना रिक्शा में, वो कह रहे थे कि मैं चढ़वा देता हूँ ऊपर, लेकिन अब कहने लगा मम्मी ये इतने बुजुर्ग हैं, आप इनसे रहने दो, धीरे धीरे करके हम ही चढ़ा लेंगे। तो ये नेक्स्ट डे मैं और अभय लगे दोनों सुबह सुबह चढ़ाने के लिए। और अभी हम एक ही चढ़ा के आए थे, तो अम्मा आई है, देख रही हैं कि क्या आया है। ओहो <laughs> कह रही है पूरा ही काम जोड़ रखा है तुमने तो ये। और ये मतलब कितना, एक डेढ़ साल हो गया, दो साल हो गए मेरे गार्डन को बने हुए। कई जो मेरे सब्सक्राइबर हैं उन्होंने भी मुझे सजेस्ट किया कि आप स्टैंड बनवा लीजिए, लेकिन आप भी जानते हैं हर चीज़ का एक समय होता है, अपने समय के अनुसार सब चीज़ें होती हैं। मैं एक ही साथ नहीं कर सकती थी इतना खर्चा, लेकिन अब मुझे परमिशन मिली कि मैं कर सकती हूँ, तो इसलिए मैंने अब की बार ये हिम्मत दिखाई और स्टैंड बनवा लिए हैं। और यही मतलब आप ऑनलाइन लेने से बेहतर है कि आप अगर आपके आसपास हैं वेल्डिंग वाले तो उनसे बनवा लीजिए, क्योंकि जितने पैसों में ऑनलाइन मिलता है ना उससे कम पैसों में बन जाएगा और उससे डबल क्वालिटी में डबल होगा, मतलब ड्यूरेबिलिटी इनकी डबल होगी। बहुत मजबूत बने हैं, बहुत हैवी हैं, कम से कम है आप ये मतलब पचास साल भी कहीं नहीं जाने वाले, इतने अच्छे बन गए हैं। वो आपके ऊपर बात है कि आप इनका कैसा यूज करते हैं। यूज से मतलब इन पे पेंट करके रखते हैं या नहीं रखते। और देखो स्टैंड लाते हुए ना मैं गिर भी पड़ी थी, अभी देखा ना आपने, धड़ाम से पड़ी। अब कह रहा था आप थक गई हो, थोड़ी देर रेस्ट कर लो, यहीं पर रोक के इसको रेस्ट करने के लिए कह रहा था। मैंने कहा नहीं कोई बात नहीं। ऐसा लगा मुझे कि पैड़ियाँ ख़त्म हो गई हैं और मेरा पैर स्लिप हो गया। चोट नहीं लगी, ना ही स्टैंड को कुछ हुआ, ना ही मुझे कुछ हुआ। लेकिन ऐसा तो मैं हार मानने वाले में से हूँ नहीं, आप भी जानते हैं ये तो। तो अब ये, ये वाला ना तीन लेयर का है, ये थोड़ा ज़्यादा हैवी था तो इसलिए इसमें थोड़ी सी ज़्यादा ताकत लगानी पड़ी और हालत बिल्कुल ख़राब हो गई है।
हालत ख़राब हो गई।
सांस चढ़ गया, चढ़ गए सारे ऊपर। ये रे अब पेंट करेंगे इन पे हम, मैं और अब पेंट नहीं करेंगे तो जंग लग जाएगा सारों में। तो चलिए पेंट कर लेते हैं। अब पेपर भी लेके आ गया, देखो। तो जी चलिए अब पेंट कर देते हैं। पेंट से मतलब पहले हम इस पे करेंगे जो लोहे वाला प्राइमर आता है ना वो। तो ये अब मैंने पेपर डाल दिया, हालांकि पेपर का कोई फ़ायदा नहीं होगा क्योंकि जब इतना हैवी है इसे हम इधर उधर खिसकाएंगे ना तो पेपर अपने आप ही खिसक जाएंगे। पहले हम दोनों ने ही ब्रुश से करना शुरू करा कि ब्रुश से करते हैं। तो अभी हमने शुरुआत की है, आधा प्राइमर हिला के मैंने ले लिया एक डब्बे में, बोतल काट के उसमें, और आधा लिया है अभय ने। बल्कि अभय इस काम से जल्दी बोर हो गया था, अभय तो एक भी कंप्लीट नहीं कर पा पाया पूरा, मतलब एक में तो थोड़ी देर लगा ही रहा, आप देख लेना, फिर बाकी सारे मेरे को ही करने पड़े हैं क्योंकि बच्चे इतना पेशेंस का काम नहीं कर सकते, बच्चों के बस की बात नहीं है। उन्हें तो ये लगता है अरे मम्मी आप ना लेबर को बुला कर करवा लीजिए, लेकिन मैं लेबर पे विश्वास नहीं करती हूँ, मैं अपना हर काम खुद करने की कोशिश करती हूँ। ये बहुत मतलब लेबर आराम से कर सकती थी, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच सौ या छः सौ रुपये ले लेती है, एक ही दिन में करके चले जाते सारे। लेकिन जो इस काम को करके संतुष्टि मुझे मिली है खुद, क्योंकि ये पानी में रहेंगे, इनके ऊपर पौधे रखेंगे, पानी डलेगा, तो अगर जहाँ भी पेंट नहीं पहुँचेगा तो वहीं से जंग लगना स्टार्ट हो जाएगा। तो मैं नहीं चाहती कि ये जल्दी ख़राब हो जाएं, तो इसलिए मैंने ये खुद सारे पेंट करे हैं बहुत अच्छे से, बहुत गाढ़ा गाढ़ा प्राइमर करा है पहले, और सारा प्राइमर मैं करने के बाद पहले इन्हें सुखाऊंगी, उसके बाद इन पे फिर पेंट होगा। चाहे मुझे इस काम में एक दिन लगे, दो दिन लगे, उससे मतलब नहीं है, लेकिन मैं इन्हें पूरा कंप्लीट अपने हाथ से करूँगी। तो अब ब्रुश से मुझसे अच्छे से नहीं हो रहा था, क्योंकि ना ब्रुश से ज़्यादा पेंट वेस्ट हो रहा था, टपक रहा था ज़्यादा। तो अब मैंने एक छोटा कपड़ा ले लिया है और उसको प्राइमर में डुबो डुबो के इस तरह में जो पेंट करते हैं ना भैया, जो पुताई वाले आते हैं, वो भी ऐसा जब दीवारों पे या खिड़कियों पे पेंट करते हैं तो वो भी कपड़े से करते हैं, वो ना कम टपकता है। तो इसलिए अब मैं भी उनके उसी मेथड से कर रही हूँ, क्योंकि जब घर में काम होता है ना तो देखते तो रहते ही हैं हम कि कैसा होता है, तो बस देख देख के सीख जाते हैं ऐसे ही। और रही हाथों की बात, ग्लव्स वगैरह मैंने पहनने रही हैं नहीं है, क्योंकि तारपीन का तेल लेके आई हूँ, उसी से साफ़ करूँगी, क्योंकि ग्लव्स पहन के भी ना उतना अच्छा नहीं हो पाता, फिर ऐसा लगता रहता है कि यहाँ से हाथ गंदे हो गए। तो अब जब एक साथ गंदे हो रहे हैं तो हो ही रहे हैं।
और देखते हैं कि कैसे कर पाते हैं, कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। तो अभी जहाँ जहाँ थोड़ा थोड़ा बचा था तो अब कर रहा है। अब ये हमारा एक स्टैंड ऑलमोस्ट हो गया है। अब हम इसको रखेंगे साइड में सूखने के लिए और फिर दूसरा स्टार्ट करेंगे करना। अब देखो ये अब सोचा था एक हाथ से उठा लूँ, ये एक हाथ से नहीं उठ रहे क्योंकि बहुत हैवी हैं, देख सकते हैं आप। तो मैंने बनवाए पाँच पाँच फुट के दो बनवाए हैं, चार फुट के तीन बने हैं डबल, और एक चार फुट का बना है ट्रिपल, और एक बना है दो फुट का सिंगल, नहीं डबल बना है वो भी। तो इतने स्टैंड मैंने बनवाए हैं नाप दे के। और इस वीडियो में तो मैं आपको बता सकती हूँ कि बस इतना ही, क्योंकि लंबी हो जाती वीडियो। अभी मैंने ये पूरे पेंट मतलब हो ही रहे हैं, अब ये नहीं सोचा है कि कहाँ कौन सा पौधा लगाऊंगी, लेकिन हाँ पहले ये पेंट हो जाएं पूरे, सूख जाएं, उसके बाद देखते हैं पौधे भी अरेंज करेंगे, क्योंकि पौधों के लिए ही बनवाए हैं। और ये खाली प्राइमर हो गई ऐसे लग रहे थे कि इन पर मैं अभी पौधे लगा दूं, इतने सुंदर लग रहे हैं, लेकिन अभी नहीं, अभी इन पे एक एक कोट पेंट का और होगा। और देख सकते हैं आप, मैं, मैं कितनी तसल्ली से कर रही हूँ, बिल्कुल बहुत अच्छे से। और इस काम में मेरे को दो दिन लगे। अब बिल्कुल भी मैंने लापरवाही नहीं की है कि भाई एक ही तरफ से ऐसे चारों तरफ घूम घूम के इनके बहुत ही अच्छे से पेंट किया है। तो अगर आप भी स्टैंड बनवा रहे हैं तो खुद से पेंट करें उनको, तो आपको तसल्ली रहेगी कि हाँ हमने कुछ काम किया है अपने गार्डन के लिए। और इसमें एक अलग खुशी हो, जब कोई आएगा ना देखेगा, ये कहेगा अरे स्टैंड बनवा लिए, बड़ा मतलब पेंट किससे करवाया, और जब आप ये बताओगे ना मैंने खुद किया है, तो उस बात की खुशी तो अलग ही होती है। मेहनत कहते हैं ना, मेहनत का फल, तो बस वही देख सकते हैं आप, बिल्कुल तसल्ली से एकदम, हाथों की कोई चिंता नहीं है, अगर हाथ ख़राब भी हो रहे हैं तो हो जाए। और ये मैं आपको बताऊं, ये मेरा birthday gift है। ये स्टैंड जितने भी बने हैं ना, ये मेरा birthday gift है, क्योंकि अभी मेरा मूड नहीं था बनवाने का, क्योंकि इतना मैंने सोचा कि चलो नहीं बनवाते अभी, क्योंकि ज़्यादा पैसे लगेंगे। लेकिन मेरा बर्थडे आया हुआ था पिछले महीने, तो हस्बैंड ने पूछा क्या चाहिए, मैंने कहा मेरे को आप कैश दे दो। उन्होंने पूछा क्या करोगे, तो मैंने कहा कि मैं कुछ भी करूं, आप अभी नहीं पूछ सकते मुझसे मैं क्या करूंगी, लेकिन मैं आपको बता दूंगी कि मैं क्या करूंगी। उन्होंने कहा ठीक है। तो मैंने उनसे पैसे लिए और अभी मैंने उनको ये बताया भी नहीं कि स्टैंड बने हैं ये, शायद जब मैं वीडियो अपलोड करूँगी तो तब वो देखेंगे कि इन्होंने स्टैंड बनवा लिए हैं। तो बस, तो इस तरह आप फ़ायदा उठाइए। उन पैसों का मैं अपने ऊपर खर्च कर सकती थी, लेकिन मुझे ना गार्डन अपने आप से भी ज़्यादा प्यारा है।
तो इसलिए मैंने अपने गार्डन को सजाने के लिए स्टैंड बनवा लिए हैं। तो मैं कह सकती हूँ गर्व के साथ कि ये मेरा birthday gift है और इसको मैं जब जब देखूँगी तब तब खुश होऊंगी। तो आप भी इस तरह कर सकते हैं, पैसे का यूटिलाइजेशन कैसे करना है वो आप सोच सकते हैं कि आ, मतलब केवल अपने ऊपर खर्च कर सकते हैं और या इस ये गार्डन सजाऊंगी तो मैं इससे पूरा घर सुंदर दिखेगा मेरा, आने वाले भी तारीफ़ करेंगे। कपड़े या कुछ भी मैं ख़रीदती या कहीं घूमने जाती तो वो तो केवल मैं फील करती ना, इसको पूरी फैमिली फील करेगी। तो देख सकते हैं हाथ सारे कर दिए हैं मैंने, हालत देख लो और कैसी हो गई है बिल्कुल। दो दिन लगे इसमें कपड़े चेंज करके, ये एक ही जोड़ी कपड़े ख़राब करे हैं मैंने, तो बार बार इन्हीं को पहन लेती थी जब इनको करती थी। और प्राइमर हो गया है सारा, और तारपीन का तेल इतना ज़्यादा लगा हाथों को साफ़ करने के लिए, नाखूनों में भर गया अंदर तक। और अभी मैं कर रही हूँ साफ़, देख सकते हैं आप कितने सुंदर हो गए हैं मेरे सारे स्टैंड प्राइमर होने के बाद। अभी पेंट बाकी है, इन पे पेंट भी करना है और पेंट देखते हैं कौन से कलर का करेंगे। और चप्पलों की हालत देखो, क्योंकि अगर चप्पल नहीं पहनती तो फिर पैर गंदे हो जाते, तो इसलिए मैंने चप्पल पहन के ही किया है। अब इनको भी तारपीन के तेल से थोड़ा सा साफ़ कर लूँगी और तारपीन के तेल से पेंट हट जाता है बहुत अच्छे से। ये भी मैंने उन भैया से ही सीखा है जो पुताई करने आते हैं ना, तो ये भी उन्हीं से सीखा है। तो थोड़ा सा तारपीन का तेल लगा लगा के अपनी चप्पलें भी साफ़ कर लूँगी। और लीजिए जी, पेंट करने की वीडियो मैंने नहीं बनाई है, लेकिन आप देख सकते हैं फ़र्श का क्या हाल हो रहा है। और मेरे सारे स्टैंड ब्लैक कलर से मैंने पेंट किए हैं। ये चप्पल ये रखी और अभी मैं आपको अपनी हालत भी दिखाती हूँ कि मेरी हालत क्या हो गई है, क्योंकि आज बच्चे घर में नहीं थे तो आज मैं पूरा दिन इन्हीं में लगी रही, तो फुर्सत नहीं मिली कि मैं वीडियो बनाऊँ। मेरे हाथ पेंट में हो रहे थे ना। अब हाथ धोने के बाद, मतलब तेल से साफ़ करने के बाद फ़ोन लेके आई हूँ और देख सकते हैं आप कपड़ों की हालत, और बुरी तरह थकी हुई हूँ। डेढ़ बजे मैं इनमें लगी थी इन्हें करने के लिए और अभी शाम के छः बज रहे हैं। और अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अगर आपको मेरी मेहनत लग रही है कि हाँ मेहनत करती हूँ तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए। मिलती हूँ फिर नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी को नमस्ते, राधे राधे एंड बाय बाय। खुश रहिए, हैप्पी रहिए।